हेलो स्टूडेंट्स, हमने पिछली क्लास में संबंध के बारे में अध्ययन किया था। आज हम फलन के बारे में अध्ययन करेंगे। फलन क्या है? एक समुच्चय ए से समुच्चय बी में एक संबंध एफ एक फलन कहलाता है यदि समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव के संगत समुच्चय बी में एक और केवल एक प्रतिबिंब होता है। यहाँ चित्र में दो समुच्चय दिखाए हैं, ए और बी। ए का एक अवयव ए समुच्चय बी के दो अवयव एक्स और वाई से संबंधित दिखाया है। यहाँ पर दो युग्म है, ए एक्स और ए वाई, तो इसमें प्रथम घटक ए जो है एक सा है, अतः ऐसे संबंध फलन नहीं होते जिसमें दो युग्म के प्रथम घटक समान हो। किसी फलन का प्रांत, सहप्रांत एवं परिसर क्या है? एक यहाँ फलन दिखाया है एफ ए से बी के बीच में, तो ए जो है प्रांत या डोमेन कहलाएगा, बी जो है सहप्रांत या कोडोमेन कहलाएगा। ए के सभी अवयवों के प्रतिबिंब बी में बिलोंग करते हैं और ऐसे सभी प्रतिबिंबों का समुच्चय बी का उपसमुच्चय होता है और एफ का परिसर भी कहलाता है। अब हम ऑन टू और इनटू मैपिंग में अंतर समझेंगे। फलन एफ एक्स से वाई में है, यह ऑन टू कहलाएगा यदि वाई का प्रत्येक अवयव एक्स के किसी न किसी अवयव का प्रतिबिंब होता है, तो ऐसे फलन ऑन टू होते हैं। पहले चित्र में देखो वाई में दो अवयव दिख रहे हैं, ए और बी। कोई भी ऐसा अतिरिक्त अवयव नहीं है जो एक्स से संबंधित नहीं है, अतः ये ऑन टू मैपिंग है। दूसरे चित्र में देखते हैं वाई में तीन अवयव दिख रहे हैं, ए बी सी। सी जो है एक्स के किसी भी अवयव से मैप नहीं है, अतः यह ऑन टू फंक्शन नहीं है, इनटू फंक्शन है। अब हम एक एक फंक्शन के बाद समझेंगे। यहाँ एक फलन दिया है एफ एक्स से वाई में, यह एक एक या वन वन कहलाएगा यदि एक्स के सभी भिन्न अवयवों के प्रतिबिंब भी भिन्न भिन्न हो। अर्थात इसका मतलब होता है, यहाँ चित्र में देखो कि एक्स के सभी जो भिन्न अवयव हैं उनकी इमेजेस भी सब भिन्न भिन्न हैं, एक सी नहीं है, अतः ये एक एक फलन है। इस दूसरे चित्र में देखो कि एक्स के दो अवयव चार और ग्यारह, उनकी इमेज जो है पाँच है, भिन्न न होके एक ही है, अतः ये एक एक ना होकर के बहु एक फलन होगा। अब इस चित्र को देखो, इसमें एक एक और बहु एक में अंतर दिखाया है। एक एक में देखो ए के तीन अवयव बी के तीन अलग अवयवों से संबंधित हैं, और दूसरे चित्र में देखेंगे ए के तीन अवयव एक दो तीन बी के एक ही अवयव से संबंधित है, इसलिए ये एक एक नहीं होकर के बहु एक है। इसमें तीन चित्र दिखाए हैं। पहले में हम देखते हैं कि दो का संबंध ऋण दो और दो से है, यानी जो युग्म होंगे दो ऋण दो और दो दो, इसमें प्रथम घटक समान है, इसलिए जब फलन नहीं है। दूसरे में हम देखते हैं कि x के दो अवयव दो और ऋण दो y के एक ही अवयव आठ से संबंधित है, तो ये वन वन मैपिंग तो नहीं है लेकिन फंक्शन है। तीसरे चित्र में x के सभी अवयव y के अलग अलग अवयवों से संबंधित है, इसलिए यह वन टू वन या एक एक फलन कहलाएगा।
अब हमको न्यूमेरिकल क्वेश्चन करने के लिए हम, हम कैसे दर्शाएंगे कि फलन एक एक है या आच्छादक है। तो एक एक के लिए क्या कंडीशन रहेगी, यदि एफ एक्स बराबर एफ वाई लेके चलें और हम दर्शा दें कि एक्स बराबर वाई, तो यह फलन एक एक होगा। आच्छादक के लिए हम क्या लेके चलेंगे, यदि हम वाई कोडोमेन का एक अवयव लेके चलें और हम दर्शा दें कि डोमेन में भी एक अवयव है जो कि उसका प्रतिबिंब है, अतः यह आच्छादक होगा। अब हम एक उदाहरण लेके चलते हैं। एफ एक्स बराबर दो एक्स, एफ जो डिफाइन किया गया है वो एन से एन के बीच में डिफाइन किया गया है। एन क्या है, एक नेचुरल नंबर है, तो हम वो एक एक की कंडीशन लेके चलेंगे। एफ एक्स वन बराबर F x two, F x one किसके बराबर होता है टू एक्स वन के, एफ एक्स टू होता है टू एक्स टू के, और टू कैंसिल हो जाएगा तो एक्स वन बराबर एक्स टू। अतः फलन एक एक है। यह फलन आच्छादक इसलिए नहीं होगा कि नेचुरल नंबर में एक एक होता है और एक जो है डोमेन के किसी भी अवयव से संबंधित नहीं है, यानी एफ एक्स बराबर कितना होता है टू एक्स के, और टू एक्स बराबर वन संभव नहीं है, अतः आच्छादक नहीं है। और ये बच्चों के लिए अपने होमवर्क दिया है, इसको बच्चे ध्यान से देखेंगे और जो हमने नियम बताए हैं उसके आधार पर इनको हल करने का प्रयास करेंगे।